नीतीश जी के इस दारू बंद वाले बिहार में कुछ ऐसा होता है, कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है जिसे देखने के बाद भी आप ताजुब करने लगते हैं। और कुछ ऐसा ही एक माजरा सामने आया है जब एक इंसान दारू पी के कोर्ट पहुंच जाता है और वहां पे जाके पहुंचता है कि हां थोड़ी सी पी ली है। नमस्कार, मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। बात करने वाला हूं एक ऐसे अजीबो गरीब दास्ता के बारे में जिसे सुनने के बाद आपको हंसी भी आएगी और कहीं ना कहीं थोड़ी सी झुंझलाहट भी होगी कि जो इतने सालों से ये दम भरा जाता था कि बिहार में दारूबंदी है, उसका एक ऐसा तस्वीर सामने आता है जहां पे एक इंसान दारू पीता है और न कि सिर्फ दारू पीता है, वो कोर्ट चला जाता है गवाही देने के लिए। और जब जज को शक होता है कि क्या आपने दारू पी ली है, तो वो कहता है कि हाँ थोड़ी सी तो पी ली है। और आपको वो गुलाम अली साहब का गाना याद होगा कि हंगामा है क्यों बड़पा, थोड़ी सी जो पी ली है। और इनके पीने के बाद वही हंगामा बड़प उठता है। मैं आपको बता दूं, मामला है भागलपुर का। भागलपुर में कोर्ट लगी हुई थी, उत्पाद कोर्ट दो में सुनवाई चल रही थी और उसी दौरान गवाही के लिए एक शख्स को बुलाया जाता है। उस शख्स का नाम होता है रंजीत कुमार सिंह। वो लड़खड़ाते कदमों के साथ कटघरे की तरफ जाता है और अपनी गवाही देना शुरू करता है। अब जज साहब को शक होता है कि भाई इस तरीके से लड़खड़ाते हुए आता है, गवाही दे रहा है, कहीं इसने पी तो नहीं ली है। उसके बाद शक के बाद वो तुरंत वहां के अधिकारी भोला मंडल को बुलाते हैं और इसके जांच के लिए उनको बोलते हैं। भोला मंडल तुरंत उत्पाद टीम को बुलाते हैं, इसकी जांच करवाते हैं। जांच के दौरान पता चलता है, खुद ही वो बंदा स्वीकार करता है कि हाँ मैंने थोड़ी सी पी ली है। और ये जो थोड़ी सी पी लेने वाली वाकया है, ये कहीं ना कहीं नीतीश कुमार की शराबबंदी वाले बिहार में उनके मुंह पे तमाचा है, क्योंकि इतने सालों से जो ये शराबबंदी का दम भरा जा रहा था कि बिहार में तो संपूर्ण शराबबंदी है, चलो कहीं कहीं अगर शराब पकड़ा जा रहा है तो वहां तक तो मामला ठीक था, लेकिन इतनी हिम्मत कि कोई दारू पीता है और उसके बाद उत्पाद कोर्ट में पहुंच जाता है और वहां जाके वो अपनी गवाही नोटिस करा रहा होता है, ये हिम्मत कहां से मिलती है, ये सोचने वाली बात है। आप समझ सकते हैं कि ये वो बिहार है जहां पे कई साल सालों से ये चले आ रहा है कि भाई यहां पे दारू बंदी है, संपूर्ण शराबबंदी है, मतलब कहीं ढूंढने से नहीं मिलेगा। और वो बंदा खुद दारू पी के कोर्ट पहुंच जाता है। जज साहब को जब शक होता है तो पता चलता है कि भाई साहब ने थोड़ी सी पी ली है। भोला मंडल जब जांच करते हैं, उनके अधिकारी आते हैं, तब पता चलता है कि रंजीत कुमार नामक ये शख्स दारू पी के बयान देने के लिए कटघरे में उपस्थित हुआ था, जिसके बाद आनन फानन में तुरंत कोर्ट ऑर्डर करता है, उसे जेल भेजता है। जेल तो वो चला जाता है, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या वाकई बिहार में शराबबंदी है? क्योंकि शराबबंदी के कई ऐसे मामले, कई ऐसे वाकया सामने आते हैं जो कहीं ना कहीं शराबबंदी वाले इस बिहार और ये बोलने वाले को मुंह चिढ़ाते हुए नजर आते हैं कि भाई ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि वाकया ऐसे ऐसे आते हैं जब इंसान दारू पी के कोर्ट पहुंच जा रहा है तो फिर बाकी ही क्या है, फिर बचा ही क्या है। बाकी इसके ऊपर आप क्या सोचते हैं, आपको क्या लगता है बिहार में कितना प्रतिशत जो ये संपूर्ण शराबबंदी का दावा किया जाता है, कितना प्रतिशत शराबबंदी हो चुका है और इसमें बिहार गवर्नमेंट या बिहार सरकार जो है सक्षम रही है? आपको क्या लगता है बिहार में दारू की और दारूबंदी की स्थिति क्या है? इसका जायजा जो है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अपने हिसाब से लगा के आप कमेंट करके। बाकी मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction.